हेलो प्रेंड्स, नमस्कार, जय जनेंदर, जय श्रीम आकाल करोना वाइरस, करोना वाइरस बहुत तीवरता से हमारे देश, हमारे विश्व में फैल रहा है उस करोना वाइरस के थुरू, भगवान एक संदेश देना चाहते हैं रात के बजरे हैं, एक बच के पचास मिनट, बाइस मार्च, दोजार पीस सोने में थोड़ा अंकमफटेबल फील कर रहा था, सोचा आप लोगों तक अपने मन का संदेश पहुचा दूँ और भगवान जो संदेश हमारे भगवान या फिर कोई एनरजी जो इस करोना वाइरस के थुरू हम मानाव प्रजाती के लिए भेजना चाहती है, उनको भी समझ लोग तो करोना वाइरस क्या कहना चाहता है हम लोगों से, इस वीडियो में कवर करूँगा कि करोना वाइरस हम लोगों से क्या या फिर यह प्रतरती करोना वाइरस के थुरू हम से क्या कहना चाहती है, एक कहानी सुनाओंगा अकबर वीदबल की और फिर लोगा कि हमें क्या करना आइस बार दीसं में और फिर अड़ी बाद करूं हृँ करते हैं लेंस बाजार को आगे बाजार की में इन सब चीजों की क्या इंपक्ट हो सकते हैं कहां पर भजार स्टेबल हो सकता है कहां से कहां तक तुट nे को देखने हैं सकता है और कैसे इसमें ग्रोथ आ सकती है चलिए बात को आगे बढ़ाता हूं करोना वाइरस के थुरू यह प्रकृति हमसे क्या कहना चाहती है या फिर भगवान या फिर एनर्जी हमसे क्या कहना चाहती है एक जटके में घुटनों पर ला दिया समस्त मानव प्रजाती को आसियां ढूंड रहा है चीन पडोसी देशों की जमीन हड़तने की तैयारी में तो रूस और अमेरिका न्यूकलियर पावर के नसे में पूरे विश्व को ध्वस्त करने की कोशिस में लगे हैं कहीं धर्म के नाम पर नर्सहार चल रहा है कहीं अत्याचार हो रहे हैं छोटे को रहने के लिए खुबसूरत धर्दी दी थी तुम लोगों ने इसे बरबाद करके नर्क बना दिया है मुझे नहीं पता था कहां चीन की सीमा खत्म होकर भारत की सीमा सुरू होती है मुझे नहीं पता था कहां इरान है कहां इटली है और कहां जर्मनी है ये सब तुम जानते हो कि सब छोड़कर मेरे पास ही आना है फिर भी कतले आम मचा रखा है अभी समझ जाओ सुधर जाओ फिर मत कहना मैंने मौका नहीं दिया चलिए बात को आगे बढ़ाता हूं बात करता हूं अगबर और बीरबल की एक स्टोरी जो हो सकता है आप लोगों ने बच्पन म एक बार मुगल बात्साह अगबर और उनके अती प्री मंत्री बीरबल दोनों सतरंज खिलने बैठते हैं दोनों के बीच एक सर्थ लगती है उन दोनों वैक्तियों में से सतरंज की बाजी जो हारेगा उसे जीतने वाले की इच्छा के अनुसार जुर्माना चुकाना होगा इस एक्रम में पहले बीरबल बोला जहाँ पना अगर मैं हार गया तो मुझे आपको क्या देना होगा बात्साह कहते हैं बात्साह ने जवाब दिया बीरबल यदि या बाजी मैं जीता तो तुम्हें जुर्माने के स्वरूप मुझे सौ सौ हंड्रेड सौन मुद्राएं आपनी होगी इस पर बीरबल ने हाँ में अपनी गर्दन हिला देते हैं तभी बीरबल फिर पूछते हैं अब बारी बीरबल की थी वहब अगवर से पूछते हैं जहाँ बना अगर मैंहार गया अगर आप हार गये तो आप मुझे सतर trad के चौसट Ֆानों में गहां के दाने रखकर चुकाईएगा लेकिन इसमें भी मेरी एक छोटी सी शर्त है पहले खान अच्छा सत्रेंज के 64 खाने होते हैं सत्रेंज जब आप खेलते हैं तो ऐसे इसमें 64 बॉक्स होते हैं तो वीरबल की क्या शर्त होती है कि उन 64 बॉक्स में आप मुझे गेहू रखके दीजेगा लेकिन उसमें भी एक छोटी सी शर्त यह होती है कि हर एक बॉक्स में आप पहले बॉक्स में एक दाना रखेंगे दूसरे बॉक्स में दो दाना रखेंगे दो दाना रखेंगे तीसरे बॉक्स में चार फिर आठ फिर 64 फिर 16 फिर 32 फिर 64 तो ऐसे करके आप 64 दानों में 64 बस उसी में क्या था एक बड़े एक बड़ा थाहका लगाते हैं अकबर जी और बुलते हैं मन्जूर है खेल शुरू होता है और अकबर ये खेल हार जाते हैं बीरबल जीच जाते हैं अब क्या करना होता है खेल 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 खतम हो गया अकबर को बीरबल को जो बीरबल को जुर फूर जर्माने के तौर सो राट यहूं चुकाने उस टारी करो चुका दो नहीं से डियर हैं अपसीन हो जाते हैं वापस आ जाता है सल्ताने हुकूमत बात्साह के पास अक्पर के पास तरहां जोड़ के बोलता है जहाँ पना अगर हम इस सल्तनत का सारा गेहूं भी इस इनके चौंसट खानों में अगर रखके दें तो भी हम इसको पूरा नहीं कर पाएंगे अब सुनि कि उसको यकीन ही नहीं होता वो खुदी अपने मन में इसकी गड़ना करने लगते हैं इसकी कैलकूलेशन करने लगते हैं कि चौंसर्ट खानों में कितने गेहूं होते हैं आप भी शायद मेरी बात से इक्तिफाक नहीं रखते हैं लेकिन चलो मैं आप लोगों को समझाता जब 64 बॉक्स के कैलकूलेशन अकबर की माहिन में जाते हैं तो उनके होश एक्तम उर जाते हैं चली कैसे होते हैं मैं बदाता हूं पहले खाने में एक दाना दूसरे खाने में दो दाना चार दाना आठ दाना 16 दाना 32 दाना 64 दाना ऐसे करके calculation start होते हैं और 64 बॉक्स में जब वो गेहों के दाने पहुंचते हैं तो मैं आप लोगों को 64 घर में जो गेहों के दाने पहुंचते हैं उसका नंबर बताता हूँ वो नंबर मुझे भी पढ़ते नहीं आ रहा है तो मैं सिर्फ आपके लोगों को नंबर पढ़के बताता हूँ 922-333-720-3685-477-5808 यहने इतने दाने वो 64 खंड में जाते हैं एक से लेके 64 खंड तक अगर हम उन दानों की counting करते हैं तो वो दाने होते हैं 1844-67-4-07-3-70-9-55-16-15 पढ़ते नहीं आ रहा है मुझे भी तो नंबर को समझे यह बहुत बड़ा नंबर है मैं आप लोगों को बताता हूँ कि इसका total weight कितना होता है जो इसका कुल वजन होता है इन गेहूं का वो होता है 19,990 करोड़ मेट्रिक टन करोड़ सी करोड़ मेट्रिक टन वापस रिबीट करता हूँ 19,990 करोड़ मेट्रिक टन इसका वजन होता है तो आप सोचिए यह अच्छा आप लोगों को मैं यह भी बता दूँ कि व्रद्धी दो तरक्य होती है जो ग्रोथ होती है वो दो तरक्य होती है एक होती है संख्यात्मक ग्रोथ और एक होती है गुलात्मक ग्रोथ गुलात्मक ग्रोथ जिसको हम रोज मर्रा की जीवन में बात करते हैं जिसको हम बोलते हैं exponential growth संख्यात्मक ग्रोथ जो होती है वो होती है एक, दो, तीन, चार, पाँ, छे, साथ, आट, नो, दस, ग्यारा, बारा इसे 64 तक और गुनात्मक ग्रोथ क्या होती है जो बीरबल की डिमान थी जो अकबर को जुर्माने के तौर पर गिहूं के दाने 64 खानों में देने थे वो होती ही गुनात्मक ग्रोथ 2, 4, 8, 32, 64 इस तरह से ये गुनात्मक ग्रोथ होती है मैं कोई साइन्स का स्टुडेंट तो नहीं हूँ और नहीं मैंने कोई डॉक्टर ही किये मैं एक एवरेज कॉमर्स बैग्राउंड का स्टुडेंट हूँ लेकिन जो करोना वाइरस की से बढ़ रहा है वो वो ग्रोथ इसकी गुनात्मक ग्रोथ है तो इसलिए मैं आप लोगों से हाथ जोड़कर विन्रती करना चाहता हूं कि भाई घर में बैठिये घर में बैठेंगे तो उसके बहुत सारे फायदे हैं वो फायदों के उपर भी बात करता हूं मैं आप संस्था है जो बताती है कि 12 घंटे के आसपास यह मैटल पर रह सकता है और शरीर के बाहर यह 9 दिन तक एक्जिस्ट कर सकता है और WHO वर्ल्ड हेल्थ और्गनाइजिशन के हिसाब से यह दस मिनट के आसपास अपने स्किन्स पर एक्जिस्ट कर सकता है यह अगर आप लोगों को कहीं से लग गया है इसका वाइरस का कोई कंपोनेंट या फिर उसका अवशेस तो दस मिनट तक आप लोगों के हतेली में सरीर मे रह सकता है इसी लिए मैं मीडिया का इस ऐसे क्रूसिल टाइम पर अप्रिशेट करता हूं कि जिस तरह से यह अगरनेस फैला रहे हैं आप लोगों को एजुगेट करने की कुछश्च कर रहे हैं जिस तरह से पॉलिशी बना रहे हैं वो ट्रमेंडस है अप्रिशेबल है तो बार बार आप लोगों को गाइडन्स दिया जा रहा है कि आप जब भी बाहर से आते हैं या फिर कहीं भी कुछ भी किसी से मिल रहे हैं तो आप तुरंत उसको सेनिटाइज करिए हाथ दो यह दस मिनट भी सेकंड तक हाथ दोना चाहिए आप लोगो तो मैं आप लोगो डब 48rbs अगसे आक्षी स्कासा कर तो अगर कशी लेच वह दोंनत रहे सकता है और डुक्त जो हिंस क्वाइडन रहाए तो यह लागो करकर एक request करना चाहता हूं कि आप अपने मैं तो गौर्मेंट से भी अपील करना चाहता हूं कि आप अपने घर में बैठिए कहीं बाहर जाने की ज़रूत नहीं है बाहर नहीं जाएंगे तो किसी infected इससे दो फायदे होंगे एक तो यह होगा कि जिस परिवार में भी या फिर परिवार की किसी सद्द से को अगर कोई coronavirus का effect है या फिर उस disease से वह affected है तो उसको सीधे hospital में भरती करा दिया जाए और जो नहीं है वो अपने family के साथ अपने घर पे safe रहेगा safe कैसे रहेगा वह बाहर नहीं जाएगा वो किसी lift की button को नहीं छुएगा वो किसी से हाथ नहीं म तो घर में रहेंगे safe रहेंगे इसका एक ultimate इस coronavirus ये तभी जाएगा हमारी स्रस्टी से जब तक हम अपने घर पे नहीं बैटेंगे इसका जो effect होता है वो ऐसा माना जा रहा है कि नौ 8 से 9 दिन के आसपस रहता है नौ दिन के बाद ये अपने आप हट जाता है तो अगर आप अपने बैटे होगा हो तो इसका जो effect है वो अटोमेटिकली कुछ शर्टेन टाइम में निल हो जाता है तो अगर आप सभी लोग अपने घर में बैठे हुए हैं तो इसका आप लोग का असर नहीं होगा और हमारी country भी safe रहेंगी और यह दस दिन बाद हमारा सब दिन चरया जैसे चल रहता वैसे चलता रहेगा किसी की party में मैं जाईए घर पे बैठिये एक्चली यह बहुत dangerous है और अभी तो जिस हिसाब से मैं देख रहा हूँ ही है और पैनिक भी भूनी की कोई जरुत में नहीं मैं कोई डराना चाहता हूं मैं सिर्फ यह बात कहना चाहता हूं कि अगर हम लोगों इन चीजों से बाहर निकलना है तो हम लोगों को अपने घर में बैटना ही पड़ेगा प्रदान मंतरी जी ने बहुत अच्छा step लिया बात करता हूं कि इस वाइरस की वज़े से हमारे मार्केट में क्या-क्या अफेक्ट हो सकते हैं मार्केट मार्केट की बात करने के लिए बात करूँगा इंडیकस की आप और मैं सब जानते हैं की मार्केट जो होता है जो हमारात की फ़णर मार्केट है मेरा यह समझना है कि हमारे स्टॉक मार्केट में बहुत डर्वांस में वह सारी प्रॉब्लम्स को डिस्काउंट कर लिया जाता है या अच्छी न्यूज हो या फिर प्रॉब्लम्स कह लो या अच्छी न्यूज है तो भी उसको बहुत डिस्काउंट में उसका इफेक्ट दे दिया जाएगा और बुरी न्यूज है तो भी उसको बहुत डिस्काउंट में इ तो 2019 में यह स्टार्ट हुआ था चीन के चीन के चीन के तरफ से हैं तो उसमें उसके डिस्क्रिप्शिन उसके डिटेलिंग में नहीं जाते हैं नहीं तो यह वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी और आप लोग तो में को फैनलिशिल मार्केट भी कवर करना है फैनलिशिल कि चाइना की तरफ से हम लोगों को ज्यादा इंफर्मेशन नहीं मिल रही थी कि कितना क्रिटिकल है कितने लोगों को क्या एफेक्ट हो रहा है यहां पर बड़े लोगों की पोजिशन या स्मार्ट मनी या फिर कुछ भी कहलो आप जो अच्छा फंडमेंटल जानते हैं जो अच्छे अनलेसिस करते हैं जो स्मार्ट प्लेयर्स होते हैं वह यहां पर पोजिशन बिल्ट अप करते हैं यहां पर नियू स्प्रेट की जाती है यहां पर आप लोगों को माल पकडाया जाता है और यहां पर जब यहां यहां आता चला जाता है यहां पर यहां यहां पर खड़ा हुआ था फेबरी एंड तक कहलो और वायरस चालो हुआ था डिसंबर 2019 में चीन में और वहां से इंफर्मेशन उसको भी बहुत दबाया जा रहा था क्योंकि अगर वह इंफर्मेशन पहले निकल जाती तो तो फेबरी पहले से क्रेश करना चालो कर देते तो मेरी समझ यह कहती है कि जो स्मार्ट प्लेयर्स का जो यहां पर पोजिशन बिल्ट था वह पूरा खाली नहीं हो पाया था और जब तक यह खाली नहीं होता तब तक आप लो तो तब तक उसके इंफेक्ट नहीं देखे जात सब एक दम से बहार सालाब ला दिया गया वारष सबलोग पैनिक हो गए यूएस मार्केट क्रेश कर गया डाव प्रेस कर गया अपना इंडियन मार्केट क्रेश कर गया ओल्मोस्ट थर्टी-थर्टी-टू-3 5% के अस पस इंडियुजल स्क्रिप्स की डिसकांट वेल्यू ह चल रहे हैं तो अचानक से यह खतरनाक सा महौल डेवलप किया सब पैनिट्रेट किया गया पैनिट्रेट हो रहे हैं अभी चलिए अभी हम फिगर्स में डिसकस करेंगे तब आप लोगों समझ में आगा कि किस तरह से इसके हालात बने मेरा चाहां तक समझना है मैं बात करता हूं निफ्टी की निफ्टी से ही हम लोग जैसा मैं आप लोगों को कह रहा था कि यह मार्केट बहुत एडवांस में रियक्ट कर जाता है तो इस बार उसको एडवांस्मेंट ना देखके उसको प्रीमियम दिया गया कि और एक्डिड म मार्केट में कहीं कोई इफेक्ट नहीं आने वाले जब लोग उस निउस को छोड़ने लगे तब लोगों ने अग्रेसिवली बाइंग इनिशेट कर दी ती इंडिन बज़ट भी आने वाला था बजट कभी बजट भी एक मेजर फेक्टर रहता है मेजर फेक्टर था कि आप लोग आम जन्ता माल पकड़ रही कि माल बढ़ गया बजार क्रेश कर गया अब क्या करना है अभी निफ्टी 8700 के आसपास की क्लोजिंग निफ्टी इंडेक्स से ही हम लोग बहुत सारी आगे की रण नीकिया रूप रेखा समझ सकते हैं कि आगे हमको यह मार्केट के नंबर्स हमको सब बताते हैं कि अच्छा डेवलप्मेंट हो रहा है तो भी हम लोगों को यहां पहले दिख जाएगा और अगर कुछ बुरी निउस आने वाली है तो भी हम लोगों को यहां पर आभास होने लगता है हमारी केलकुलेशन हमारी रिसर्च हमारी टेक्निकल्स लेहतं है कि कुछ तो भी अनुहनी होने वाली यह फिर बहुत अच्छा होने वाला यह फिर जा दो पजार कहने लगता है पहले कहने लगता है किसि कि कोई न्यूस जोरी लान हमिन यूस यूज निकी जाती यह कौई पहले नंबर से पता जाल दाता है तो हम नंबर से में बात करते हैं तो ज्यादा अच्छा रहेगा तो यह जो वाइरस का जो इफेक्ट है अभी तक तो सिटीज में था अगर यह इंफेक्टेड लोग गाओं में भी पहुँच गया आज मैं देख रहा था टेलिवीजन जो कि मैं कम देखता हूं टेलिवीजन में देख रहा था कि प्रधान मंतरी साहब हमारे लोगों से रिक् जहां पर लोग रहे हैं मैं भी उन लोगों से दर्खवास करना चाहूंगा कि वहीं पर रहे हैं ताकि यह चीजें ज्यादा क्रिटिकल ना हो क्योंकि अगर यह गाओं गाओं में पहुंच गया तब तो हमारे पास इतने हमारे हमारी टेक्नोलोजी अफिर कहलो हमारे पास इतनी सुविधाय नहीं है कि हम हर एक व्यक्ति को उन चीजों से बाहर निकाल सके एक बैस पाट यह है कि एक बैस पाट यह वायरस का कि यह ओने ट्रेवल नहीं करता है और दूसरा दस में से आठ लोग यह वायरस अगर आप लोगों में से आ भी जाए तो अपने आप निकल के निकल भी जाता है और आपको पता भी नहीं चलता कि यह वायरस आप लोगों ने फेस करके इसको पास आउन भी कर दिया है ये दो best part है इसके लेकिन दो लोग जो infected रहेंगे वो दो लोग चार लोग को करेंगे चार लोग से आठ लोग होगा आठ से 16 होगा तो ये exponential growth भी दे सकता है आगे अगर ये exponential growth देता है तो ये market के लिए और खराब हो जाएगा क्योंकि industry को जो industry में जो employees होते हैं वो majorly छोटी छोटी जगह से आते हैं तो चलिए अब इन सब की consequences में आप लोग को बाजार की दृष्टी कौन से समझाना चाहूँगा निफ्टी आज close हुई है जो Friday की closing थी Friday की closing 8700 के आसपस हुई है मेरा ये समझना है कि जब तक निफ्टी 9,930 के उपर नहीं जाती है तब तक हमें तेजी की expectation भूल जानी चाहिए एक बात तो आप समझ लो कि ये market में पैसा सिर्फ वही कमाएगा जो investor है speculator पैसा इस market में नहीं कमा सकता क्योंकि उसको वह moment नहीं पता होता कि ये कब तेजी पकड़ लेगा और कब हमारे stop loss नहीं बजेंगे ये ऐसे टाइम पर ये stop loss बजाएगा और फिर भाग जाएगा जहां तक मेरा समझना है कि अगर कोई sudden यूटन ले ले लेती है ये करोना वाइरस की नियूज अच्छा करोना वाइरस तो आया ही आया है यह ऐसे टाइम पर आया है जब economic slowdown चल रहे थे और economic slowdown चल रहे थे अगर इस पर कोई बोल दे कि नहीं चल रहे थे तो काफी सारी industries देखेंगे जैसे आप मारूती देखेंगे 9000 का शेर अलड़ी 6600 500 पर चल बहुत सारी industries के shares बहुत discount discount चल रहे थे तो economic slowdown तो है GDP के data हमें दिखते हैं unemployment दिखता है सब कुछ दिखेंगे रुपए का रुपए के हलत देख लो तो मैं ऐसे सारे parameters को कवरने करना चाहूंगा मैं इन इन शॉट यह कहना चाहता हूं कि economic slowdown चल रहा था और उपर से करोना व कर रहा है पहले तो नमक निकलेगा और फिर जखम भरने में भी टाइम जाएगा तो मुझे ऐसा लगता है कि 20% चांसे है कि यहां से सड़न एकदम यूटन ले बजार और 80% चांसे है कि यह बाजार या फिर यहां पर stable हो जाए या फिर यहां से और 15% या 35% तक तूड़ जाए जिसके मुझे 75-80% के आसपस chances लगते हैं उसकी वजह भी मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा अगर यूटन आता है तो मैं आप लोगों को फिगर बता देता हूं आप लोग समझ जाना कि यह फिगर को अगर इसने तोड़ दिया तो यह बलदियों पर वापस चलना चालू कर देगा जिसको मैं deny नहीं करता बाजार है बाजार किसी के बापका नहीं होता ना मेरे बाप का ना किसी और के बापका अगर कोई बोलता है मेरे बापका तो समझ आपको बेवकूफ बना रहा है तो 20% चांसे से बाजार के यहां से यूटन लेने के और अगर वह यूटन आता है तो वह बहुत फास्ट होगा जिस पर कि स्पेकुलेटर लोग पैसा कमा ही नहीं पाएं तो एक यह पॉसिबिलिटी है और यह पॉसिबिलिटी कब बनेगी जब निफ्टी 9920 को करके उसके उपर स्टेबल हो जाए और 10,200 के उपर यह भागने लग जाए तब आप समझ लेना कि यह बाजार से अब खत्रा सारा तल चुका है अगर यह 20% नहीं हुआ तो क्या हो सकत है अगर निफ्टी मी साथ भजार 666 को रख कर देती है निफ्टी इंडेक्स की बात कर रहों मैं साथ हजार 660 को ब्रेक कर देती है तो हो सकता है वो 6750 तक आजाए 67 अगर और ज्यादा इंटैसिव करने लगता है लोगों को और प्रोब्नेंट बढ़ जाती है तो ये भी कहना गलत नहीं होगा कि ये बाजार एक बार 6700 को अगर ब्रेक कर देता है तो ये पचपन सो और पचपन सो पचपन के बीच में आ जाए किसी ने नहीं सोचा था कि 12400 से 7825 आ जाएगा तो मार्केट में कुछ भी सर्टेन नहीं है कुछ भी हो सकता आप लेके चलिए तो मैं आप लोगों को इस वीडियो के माद्दन से ये कहना चाहूँगा कि अगर आप लोगों की 100 रुपए की लगानी अच्छा एक चीज और बताना चाहूँगा कि सपोस्पोस करके अपने एक्जांपल के लिए आप लोगों भी समझने में आसा नहीं जाएगी और मुझे भी समझाने में आसा नहीं जाएगी क्योंकि एस वीडियो का शेयर अगर किसी ने 300 रुपए में 5 शेयर खरी जाऊंगे तो उसने इंवेस्मेंट किया होगा 1500 रुपए अब बाजार में भाव आगए 200 रुपए के 180, 180, 184 के आसपास का लोम आ रहा था इसने अभी 210 के आसपास सल रहा है तो जो बंदे ने 300 रुपए में माल खरीदा 300 रुपए में सिर्फ 5 शेयर खरीदे होंगे एक अपने रिजनेबल इंवेस्मेंट या फिर SIP के हसाब से तो उसके उपास 1500 रुपए के शेयर पढ़े होंगे 5 शेयर अब बजार 200 में आ गया ना तो वो इन्वेस्टर जरूर सोसता है कि मैं यहापर 15 ले लेता हूं हर कोई सोसता है सस्ते का माल तो लेना ही चाहिए और मैं देख रहा हूं टेलिवीजन देख रहा हूं मैं स्टोरी लाइन पढ़ र 500 रुपए के आपने 500 रुपए के भाव से 5 शेयर उपर की लेवल पर खरीदेते जब इंडेक्स जल रहा था 12,000, 11,500 के उपर अब 200 रुपए का भाव आ गया तो यहाँ पर नहीं खरीदने वाला भी 5 शेयर तो पहले खरीदेते तो 15 शेयर खरीद लेता है तो आपके 300 रु अब बंदा क्या सुचता है मैं तो एक्दम सेफ हो गया हूँ बाजार 270-75 के आसपस आएगा तो मैं एकबर काट दूँगा आपको लगता है कि आप खुद सोचेगा psychological study के साब से बोल रहा हूं है आपको लगता है कि यह बाजार 270-275 बहुत जल्दी आ जाएगा और बहुत कि नॉर्मल पब्लीक के पास पैसा जो नॉर्मल इंवेस्टर है जो रिटियल इंवेस्टर है उन लोगों के पास पैसा चला जाएगा और स्मार्ट स्मार्ट मनी जो है को लूज कर जाएगा अगर वो लूज कर गए तो बाजार में जो इतना पैसा लगा होता है जारों क्र तो आप लोग खुद बताईए, आप लोग खुद सोचिए कि बाजार यहां से इतनी जल्दी रिकवरी लगती है कि अगर 270-275 हो गया तो सब लोग प्रॉफिट कर लेंगे और सोचिंगे और सब लोगे मार्केट लिए पॉजिटिव हो जाएंगे तो इसलिए मुझे लगता यह अभी कहना एक्दम इंपॉसिवल है और कहीं पर अभी ऐसी कोई रिपोर्ट भी नहीं बनीए कहीं पर कोई ऐसा अनॉंसमेंट भी नहीं हुआ है कि हम लोग यह टाइम फ्रेम में इन सब प्रॉब्लम से निकल जाएंगे क्रोना वायरस से निकलने के लिए आपका और मे तो हो सकता है कि आप लोगों का जो पैसा तूटा है वह भीडना चालो हो जाए क्षिए यहासे तूटना कम हो जाए क्योंकि अगर इस वाइरس के Ьफेक्ट खतम हो जाते हैं तो फिर जो एकोनोमिक एक अमारी जो एकानोमिक स्लोडॉण वां हुआ है इस वायरस के चलते बाकी तो इस YouTube channel में आप लोगो एक ही channel में stock market, commodity market, currency market, future and options, सब की रणनीतियां आप लोगो इसी में मिलती है, देखते रही है मेरे अपने इस channel को, जब भी अगर ऐसे कोई संकेत मिलते हैं कि यहां से आप तेजी lot आने की गुंजाईश लगती है, जैसे मैंने आप लोगो 12400 के level में आप लोगों उससे हाथ जोड जोड कर विलती की थी कि यहां पर अपना मुनाफ़ा को कर लो, book कर लो, book कर लो, उसी तरह मैं आप लोगों कोशिश करूँगा कि अगर कोई you turn आता है तो मैं आप लोगों तक पहले पहुंचा दूँ, अपने वीडियो को wind up करने से पहल low for a beer और too high for a bull कोई बजार में कोई बजार में मंदा भाव मंदेडी जो रहेंगे वो मंदी करना उनको कोई भाव जमेगा और जो तेजी में बैठने वाले रहेंगे उनको कोई भाव में बजार तेज नहीं लगए उनको लगगा कि यहां से भागे गई भागेगा तो इन स सब बातों पर जादा ना ध्यान देखे बाजार पर फोकस करिए लिमिटेड काम करिए स्पेकुलेशन मत करिए लीवरेज इस्तमाल मत करिए अपनी सारी परफॉर्मेंशीट अभी तक आप लोगों के साथ इस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अपनी परफॉर्मेंशीट का बिलिंक दिया होता है उसको देखे कितना प्रॉफिट दिख रहा है अभी इतना कुछ होने के बाद भी अपन बीस परशन के ऊपर एक्विटी मार्केट में जनरेट करके रखे हुए हैं कमवरिटी मार्केट में नेंटी नेंटी टू परशन का कैपिटल रिटर निकाल के इसे ली हो पारा है क्योंकि मैं आप लोगको एक काईदे एक स्ट्राइजी एक डिसि Wheels में काम करवाने की कुह arrog drunk LA chapter करता हूँ आश्चा करता हूे मेरे वीडियो पसंद आ रहे हैं पसंद आ रहे हैं तो प्लीज लाइक करिए सब्सक्राइब करिएगा और अपने friends family के साथ म के टाइम पर इस चैनल के माधियम से अगर मैं आप लोगों के घर में कुछ प्रॉफिट पहुचा सकूँ तो इससे बड़ा पुन्य का काम मेरे लिए और कुछ नहीं होगा क्योंकि ये टाइम पर आप लोगो व्यापारिक मार भी लगी है और जो लोग नौकरी पेशे वाले हैं उन लोग को भी मार लगी है और कंपनीज को भी मार लगी है ये चैनल के मादियम से कोशिश करूँगा कि आप लोग का वो फैनलिशल लॉज जो हो रहा है वहां की भरभाई कर सकूँ और आप लोग भी कोशिश करिए इस चैनल को अपने फ्रेंस फैमिली तक कहुचाने के लिए ताकि आप भी उस पु वाचिंग मैं वीडियो जै हिल जै भारण